हेलो गाइज, और सब कैसे हैं आप? सब बढ़िया होंगे। आज 1 जनवरी 2022, नए साल आपको मुबारक हो। ओके, तो चलिए नए साल में नया टॉपिक तो वैसे तो चल ही रहा है हमारा, ठीक है। चैप्टर तो चल ही रहा है Machine Design का, बढ़िया से चल रहा है। सारे सब्जेक्ट के लिए Machine Design के बाद और सारे सब्जेक्ट के टॉपिक होंगे, ठीक है। तो आज हम पढ़ रहे हैं Bolt of Uniform Strength, ठीक है। तो क्या होता है कि बोल्ट आपके हर जगह, अगर मैं कहूँ हर ऑपरेशन में, चाहे वो कोई सा भी ऑपरेशन हो, चाहे वो ऑटोमोबाइल सेक्टर हो, चाहे आपका इंडस्ट्री में, कहीं भी, ठीक है। अब चाहे उस पर इम्पैक्ट लोड लग रहा हो या स्टैटिक लोड लग रहा हो, डायनामिक लोड लग रहा हो, वाइब्रेशन हो रहा हो, शॉक हो रहा हो, कुछ भी हो रहा हो, तो इस टाइप की जो इन्वायरमेंट है, इस टाइप की जो कंडीशन में है, अब आप बोल्ट को तो लगाने से रोकेगे नहीं, जॉइंट तो आपको करना ही होता है, असेंबली तो आपको करनी होती है, तो भाई ये तो सब चीज़ें लगेंगी, तो उसको उसके हिसाब से ही डिज़ाइन करना पड़ता है कि भाई जहाँ वाइब्रेशन आएगा, जहाँ इम्पैक्ट लोड आएगा, जहाँ स्टैटिक लोड होगा, जहाँ आपका शॉक होगा, ठीक है। डिफरेंट हर एक उस बोल्ट को हर इन्वायरमेंट में ढालने के लिए आपको ऐसा डिज़ाइन बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो मतलब कि अगर इम्पैक्ट लोड आता है तो उसकी मतलब एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी, जो शॉक एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी है, जो शॉक को वो एब्जॉर्ब कर सके, ठीक है, उस टाइप का हमको लोड करना पड़ेगा। जैसे स्प्रिंग होता है, स्प्रिंग में क्या होता है कि हम उसकी शॉक एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी होती है ना, ठीक है। तो क्या करता है, उस पर अगर कोई लोड लगता है तो वो एब्जॉर्ब कर देता है एनर्जी, जिसे हम स्ट्रेन एनर्जी कहते हैं, ठीक है। स्ट्रेन एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है। अब वो एब्जॉर्ब करने के बाद फिर जब उस पर लोड अगर हम रिलीज़ करते हैं, लोड उस पर से हटाते हैं, अनलोड करते हैं, तो अनलोड करते हैं तो आपके क्या होता है, जो स्ट्रेन एनर्जी उसने जो एब्जॉर्ब की है वो रिलीज़ कर देता है फिर, ठीक है। इस टाइप का हमको लोड बोल्ट का केस भी करना पड़ेगा, क्योंकि बोल्ट तो आपको अब चाहे वो सिलेंडर हो, आईसी इंजन हो, हर सिलेंडर हेड सब जगह यूज होता है, जहाँ भी शॉक होता है, जहाँ भी असेंबली होगी वहाँ बोल्ट यूज होगा, ठीक है। अब वो किसी भी टाइप का बोल्ट हो, डिफरेंट टाइप के बोल्ट्स होते हैं, है तो बोल्ट ही, तो उस टाइप का बनाना पड़ेगा उसको। अब वो बनाने के लिए आपको उसकी शॉक एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी, ठीक है, वो अच्छी रखनी पड़ेगी, वरना अगर उसकी जो शॉक एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी ज़्यादा हो गई उसकी इलास्टिक लिमिट से, अब समझ रहे हो ना, अप टू इलास्टिक लिमिट अगर वो एब्जॉर्ब कर लेता है, जैसे बोल्ट है, इलास्टिक लिमिट तो जान ही रहोगे कि अप टू इलास्टिक लिमिट अगर कोई भी प्रोडक्ट उस जो स्ट्रेन एनर्जी है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा, तो क्या होगा, वो जब लोड रिलीज हो जाता है तो वो स्ट्रेन एनर्जी वो अपनी पहली वाली कंडीशन में आ जाता है जिस कंडीशन में वो स्टार्टिंग में था, ठीक है। अगर इलास्टिक लिमिट से ज़्यादा उसकी अगर इतनी इलास्टिक लिमिट से उसको ज़्यादा हमने स्ट्रेन दे दिया, उसकी ज़्यादा उस पर अगर इम्पैक्ट पड़ गया, ठीक है, तो वो ब्रेक होने के चांसेस उसके सबसे ज़्यादा हो जाएंगे। तो हमको ऐसा डिज़ाइन बनाना पड़ेगा कि उस पर मतलब कि डिज़ाइन ऐसा करना पड़ेगा कि कितना भी लोड लगे वो अब तो अपनी इलास्टिक लिमिट के अंदर ही लगे, एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी उसकी अंदर इलास्टिक लिमिट ही रहे, ठीक है। तो हमको एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी उसकी बढ़ानी पड़ेगी, तो बढ़ाने के लिए अब क्या करें, करना पड़ेगा ना कुछ ना कुछ। तो पहला क्या काम है, तो स्ट्रेन एनर्जी अगर per unit volume, strain energy per unit volume क्या होता है, strain energy per unit volume आपको पता क्या होता है, क्या होता है strain energy per unit volume क्या होता है, sigma square divided by 2E। Sigma क्या है, stress developed in the material, E क्या है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, ठीक है। अब स्ट्रेस तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी मटेरियल की प्रॉपर्टी सेम है, ठीक है। तो सिग्मा हमको देखना पड़ेगा। तो मतलब कि अगर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी हमको करनी है तो बढ़ानी पड़ेगी। अब बढ़ाने के लिए अब क्या होगा कि स्ट्रेस, अब स्ट्रेस का देखो यहाँ पर क्या है, स्ट्रेस आपको लग रहा है पूरे बोल्ट में स्ट्रेस यूनिफॉर्म होगा, यूनिफॉर्म स्ट्रेस, मतलब कि हर यहाँ पर जितना स्ट्रेस है, यहाँ पर जितना थ्रेडेड पोर्शन में स्ट्रेस है उतना सैंक वाले पोर्शन में स्ट्रेस होगा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि थ्रेड वाले पोर्शन में स्ट्रेस ज़्यादा है, तो मतलब कि यहाँ थ्रेडेड वाले पोर्शन में एनर्जी एब्जॉर्बिंग के यहाँ पर क्या है, स्ट्रेन एनर्जी ज़्यादा एब्जॉर्ब होगी, और सैंक वाले पोर्शन में स्ट्रेस कम है क्योंकि यहाँ एनर्जी कम होगी। तो भाई हमको क्या है, इसकी भी मैक्सिमम करनी पड़ेगी, इसको भी बढ़ाना पड़ेगा, इसको बढ़ाएंगे, ठीक है। अब इसको नहीं बढ़ाएंगे तो ये ब्रेक होने के चांसेस है ना, मतलब इतनी तो रखें जितनी यहाँ पर थ्रेडेड पोर्शन में डेवलप हो रही है, वरना ब्रेक होने के चांसेस ज़्यादा है। तो एनर्जी उसकी स्ट्रेन एनर्जी हमको बढ़ानी पड़ेगी हमें, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर स्ट्रेस ज़्यादा डेवलप हो रहा है। अब स्ट्रेस ज़्यादा डेवलप होगा तो strain energy per unit volume भी ज़्यादा होगा, ठीक है। यहाँ पर ज़्यादा स्ट्रेस डेवलप हो रहा है ना, क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर स्ट्रेस कंसंट्रेशन आ रहा है, due to stress concentration, stress concentration की वजह से ज़्यादा स्ट्रेस आ रहा है, क्योंकि थ्रेडेड है ना, थ्रेडेड पोर्शन है, आपको पता है नॉन यूनिफॉर्मिटी है क्रॉस सेक्शन में, क्रॉस सेक्शन में नॉन यूनिफॉर्मिटी आ गई ना। अब देखो ये यूनिफॉर्म यहाँ पर प्रेशर लग, यहाँ पर लोड लग रहा है, अब यहाँ पर स्ट्रेस कंसंट्रेशन कहीं नहीं है, पर यहाँ पर स्ट्रेस कंसंट्रेशन आएगा और यहाँ पर स्ट्रेस कंसंट्रेशन आएगा तो अपने नॉमिनल स्ट्रेस से वो ज़्यादा स्ट्रेस वहाँ पर लगेगा, क्योंकि थ्रेडेड पोर्शन है।
समझ गए। तो भाई हमको यहाँ पर ज़्यादा स्ट्रेन एनर्जी एब्जॉर्ब होगी, यहाँ पर कम होगी। अब यहाँ पर भी हमको बढ़ानी है, ठीक है, यहाँ पर बढ़ाएंगे वरना ब्रेक होने के चांसेस ज़्यादा है यहाँ पर। तो यहाँ पर जितनी है उतनी तो रखें, यूनिफॉर्म रखें ना। तो जितना स्ट्रेस यहाँ डेवलप होगा उतना स्ट्रेस यहाँ डेवलप करें। अब यहाँ पर जितना स्ट्रेस डेवलप हो रहा है यहाँ पर कैसे करेंगे? अब देखो लोड तो यूनिफॉर्म है, प्रेशर नहीं, लोड लग रहा है पी लग रहा है लोड, तो स्ट्रेस क्या होता है PYA area. तो क्रॉस सेक्शन एरिया जितना इसका है उतना क्रॉस सेक्शनल एरिया इसका तो रखना पड़ेगा तभी आएगा, नहीं तो क्या करना पड़ेगा? पहला तो दो तरीके से हम यूनिफॉर्म स्ट्रेस रख सकते हैं, तभी तो हम कहते हैं bolt of uniform strength. Uniform strength होने के लिए पूरे बोल्ट में स्ट्रेस जो है हर क्रॉस सेक्शन में सेम होना चाहिए, जितना यहाँ पर है उतना यहाँ पर, समझ गए। और उससे क्या होगा, हमारी स्ट्रेन एनर्जी एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी बढ़ेगी भी। अब आप कहोगे कि यार यहाँ पर स्ट्रेस है इसके बराबर कर लो, यहाँ पर जितना स्ट्रेस है यहाँ पर उतना कर लो, तो भाई हमको एनर्जी एंड एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी भी तो बढ़ानी है, वरना फेल भी तो हो जाएगा, क्योंकि हमको चाहिए ना कि हम जितना ज़्यादा बढ़ा सके उतना बढ़िया है हमारे लिए। तो यहाँ तो बढ़ा हुआ है, यहाँ भी बढ़ाएंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि Bolt of Uniform Strength होने से क्या होता है कि हमारी जो स्ट्रेन एनर्जी, जिसे हम एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है, जिसे हम रेजिलियंस कहते हैं, रेजिलियंस कहते हैं ना, strain energy absorbing capacity resilience, एक टर्म है रेजिलियंस, क्या समझ रहे हो। तो स्ट्रेन एनर्जी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी हमको बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है, बढ़ाएंगे। अब यहाँ पर जितना स्ट्रेस है उतना स्ट्रेस तो यहाँ रखना पड़ेगा। अब यहाँ पर कैसे रख, तो यूनिफॉर्म स्ट्रेस रखना पड़ेगा, तभी तो टर्म आया uniform strength. Bolts of uniform strength होने के लिए स्ट्रेस जितना थ्रेडेड पोर्शन में है उतना सैंक पोर्शन में होना चाहिए, समझ गए, ठीक है। तो स्ट्रेस कैसे करेंगे, क्रॉस सेक्शनल एरिया, क्योंकि लोड सेम है पी, तो क्रॉस सेक्शनल एरिया हमको चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर कितना क्रॉस सेक्शन, तो दो तरीके से हम क्रॉस सेक्शन एरिया चेंज कर सकते हैं। पहला एक क्रॉस सेक्शन एरिया कैसे चेंज कर सकते हैं, क्योंकि एक बात देखो, जो स्ट्रेस एरिया है ना, stress area, tensile stress area, क्योंकि टेंसाइल स्ट्रेस लगेगा तो टेंसाइल स्ट्रेस एरिया है जो थ्रेडेड पोर्शन में जो टेंसाइल स्ट्रेस एरिया होता है वो कोर सेक्शन में होता है। मतलब कोर सेक्शन मतलब कोर, जहाँ पर कोर डायमीटर कहते हैं ना, कोर डायमीटर, जैसे कोर डायमीटर हो गया डीसी और nominal diameter DN। Nominal diameter तो वो डायमीटर है जो सैंक का डायमीटर है, ठीक है। यहाँ पर अब कोर डायमीटर वो है जो थ्रेडेड जो थ्रेडेड पोर्शन है ना उसका डायमीटर, ठीक है, तो डीसी आता है। तो क्या हुआ कि यहाँ पर अगर डायमीटर सेम कर दो, ठीक है, जितना यहाँ पर डायमीटर है डीसी, ठीक है, ये पोर्शन है जहाँ पर स्ट्रेस एरिया, जहाँ पर स्ट्रेस डेवलप होगा, टेंसाइल स्ट्रेस एरिया जिसे हम कहेंगे, ठीक है, इतना एरिया डीसी वाला, ठीक है, डीसी इतनी, तो डायमीटर हम इसके बराबर करते हैं सैंक का, तो मतलब जितना डायमीटर डीसी का है उतना यहाँ पर सैंक का कर दो डीसी, तो भाई क्रॉस सेक्शन एरिया सेम हो गया और इसकी एनर्जी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी भी बढ़ गई और यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ भी मिला है हमको, यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ मिला है पूरे में, क्योंकि अब एनर्जी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी पूरी बढ़ गई है, बढ़िया से हो गई है, बढ़ गई ना। अब दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका यह है कि अब देखो यहाँ पर डीसी करने के लिए आपको ये छोटा काटना पड़ेगा आपको, क्योंकि पहले डायमीटर ज़्यादा था डीएन, पहले तो डायमीटर इसके बराबर था, इस वाले पोर्शन के बराबर, इस वाले पोर्शन के बराबर, अब हमने डायमीटर इतना कर दिया, कर दिया नहीं कर दिया, देखो दिख रहा है, कर दिया। तो आपको लेथ मशीन पे टूल लगा के फिर इसको डीसी के बराबर करना पड़ेगा, ठीक है, ये पहला ऑप्शन ये है। और दूसरा ऑप्शन क्या है कि क्रॉस सेक्शन, हमको तो क्रॉस सेक्शनल एरिया बराबर करना है ना, क्रॉस सेक्शनल एरिया। अब देखो भाई, अब देखो तो ये है दूसरा ऑप्शन, ये वाला, तो मैं इसके लिए लिख रहा हूँ, अगर आपको Bolt of Uniform Strength चाहिए, Bolt of Uniform Strength, ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो जो आप उसके लिए आपको स्ट्रेस सेम करना है ना, स्ट्रेस तो सेम करना है, जितना स्ट्रेस इस थ्रेडेड पोर्शन में है उतना सैंक पोर्शन में होगा, तभी तो Bolt of Uniform Strength मिलेगा। मतलब कि अगर मैं सिग्मा सैंक करूं, और सिग्मा किसके लिए, जो ये मेरा कोर वाला पोर्शन है, कोर वाला पोर्शन, यहाँ कोर लिख देते हैं चलो, ठीक है, कोर वाला। अब लोड तो सेम है भाई, तो सैंक में अगर मैं क्या करूं कि मैं अगर होल कर दूं, इतना होल कर दूं कि इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है इसके बराबर हो जाए, मतलब कि पाई बाई 4 कितना होल करना है मुझे, D square D N square minus D H square, ठीक है, is equals to P equals to pi by 4 D C square. देखो क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम है यहाँ पर, देखो पी से पी तो क्या कट ही गया, क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम हो गया, पाई बाई 4 से पाई बाई 4 कैंसिल हो गया, तो क्या आया D N square minus D H square equals to D C square आ गया, समझ गए, ये आ गया। अब यहाँ से क्या है, कितने डायमीटर का होल करूं कि क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम हो जाए, तो यहाँ से निकाल लेंगे, डी एन आपको पता होगा, डी सी आपको पता होगा, और डी एच यहाँ से निकाल देंगे और उतने डायमीटर का होल कर देंगे, समझ गए। पर क्या होता है कि डायमीटर का तो कौन सा बेटर है, इन दोनों में से कौन सा बेटर है। अब देखो अगर आपने यहाँ पर होल करा डायमीटर का, तो उससे क्या होगा, स्ट्रेस कंसंट्रेशन डेवलप होगा। भाई सी बात है, when there is a discontinuity, क्योंकि आप यूनिफॉर्म लोड यहाँ पर लगा रहे हो और उस लोड को डिसकंटिन्यूटी मिलेगी अपने पूरे बोल्ट में कहीं भी डिसकंटिन्यूटी मिलेगी तो भाई वो स्ट्रेस कंसंट्रेशन डेवलप होगा ही, और स्ट्रेस कंसंट्रेशन डेवलप होगा, फटीग आएगा, ठीक है, फटीग की वजह से, समझे, स्ट्रेस फटीग की वजह से और उसकी लाइफ थोड़ी कम हो जाती है अगर फटीग आ जाता है तो, समझे। तो क्या होगा कि अब आपको पता है कि when there is a discontinuity, अगर सेक्शन में कहीं भी डिसकंटिन्यूटी आएगी, किसी टाइप की इरेगुलरिटी होगी, वहाँ स्ट्रेस कंसंट्रेशन आएगा, ठीक है, स्ट्रेस कंसंट्रेशन आएगा तो आपको फटीग आएगा, ठीक है, फटीग होगा ही। तो भाई यहाँ पर फटीग आने के बहुत ज़्यादा चांसेज हैं, स्ट्रेस कंसंट्रेशन आ रहा है, तो अब क्या होगा कि तो ये वाला इतना बेटर नहीं है। अब यहाँ पर देखो ये वाला इससे तो बेटर है, ठीक है, इससे तो बेटर है ये वाला ऑप्शन, तो ये वाला ऑप्शन बेटर है, तो ये वाला ऑप्शन पे हम जा सकते हैं कि हाँ। तो एक तो क्या होगा, हमारा यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ रहेगी। यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ क्यों रहेगी, क्योंकि एनर्जी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी एक पूरी में यूनिफॉर्म जब हमारी बढ़ गई, स्ट्रेस हमारा पूरे में यूनिफॉर्म है, स्ट्रेस पूरे में क्रॉस सेक्शन में सेम है, कहीं भी स्ट्रेस देख लोगे सेम स्ट्रेस होगा हर जगह, ठीक है। एनर्जी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी, रेजिलियंस वो हमारा बढ़ गया, जिसको हमें बढ़ाना है ताकि अगर इम्पैक्ट लोड लगे, किसी टाइप का भी अगर वाइब्रेशन लोड लगे तो वो उसकी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर पाए, ठीक है। तो यही हुआ Bolt of Uniform Strength, ठीक है, समझ में आ गया ना। चलिए करते हैं फिर दूसरे टॉपिक पे बात अगले वीडियो में, ठीक है।